नमस्कार में हुआ विशेक त्यागी भारत और वेस्ट इंडीज के बीच जो दूसरा टी-20 मुकाबला है वो वोर्नर स्टेडियम पर खेला जाएगा इस मैदान पर टीम इंडिया पहला टी-20 मुकाबला खेल रही है तो मैं आपको बताऊंगा कि ये मैदान का माहुल कैसा है मैदान का स्वभाव पिच का स्वभाव कैसा है और क्या मोसम आज भी दखल डालेगा मोसम विभाग की क्या जान कर ये मैं तमाम चीज़े आपको इस रिपोर्ट में बताने वाला हूँ सबसे पहले पिच का स्वभाव कैसा रहेगा मैदान कैसा रहेगा किस तरीके के लगार दस मुकाबले खेले गए हैं तस में से पहले बल्ले-बाजी करने वाली टीम को जीट मिलती है अब बात करते हैं पिछके स्वेब हाउट की पिछ कैसी है तो पिच तेस गेम बाजों को मददगार है यहां पर इस बात का अंदादर इस से लगा जाए जाता है कि 10-320 60 विकर पंदाज सकते हैं कि इस पिछ पर तीज गिंवाजों का बोल वाला है जाहे तोपार टीम इंडिया वीदिव पिछले मुकाबले में टीन स्पिनर खिलाए थे आज हो सकता है कि एक इस पिनर कम करके एक तेज गिंवाज को सामिल किया जाए पिछ के माहुल को देखते ये पिछका स्वभावा तेज गेंबाजों को बहुत मदद मिलती है लो स्कोरिंग मैच होने की उम्मीद है यहाँ पर टेज गेंबाज कहर बर पाती है तो जादा स्कोर यहाँ पर नहीं बनता है वेस्ट अंडीज का यहाँ पर तीन साल पहले 45 हन का लो स्कोर था वेस्ट अगर करें मोसम की तो मोसम आज बड़ा खुशनुमा रहने वाला है कोई टेंशन नहीं है बारिश बिल्कुल नहीं होगी बिल्कुल खुला हुआ मोसम रहेगा दर्शकों को पूरा मैच देखने को मिलेगा लेकिन तेज गेंबाजी की जो धार है ना वो बारिश की बोचार जैसी ही होगी यह बात आप ध्यार नखना जैसी बारिश की बोचार होते हैं उसी तरीके से आज तेज गेंबाजों की धार देखने को मिलेगी तो आपका इस रिपोर्ट पर क्या कहना है और आज के मैच को आप किस तरीके से देखते हैं टीम इंडिया को क्या बढ़नाव करना चाहिए फटापट कमेंट करके जरूरू बतेएगा वीडियो चलेगे तो लाइक करिए शेर करिए चैनल को सब्काब जरूरू करिएगा